खबर गुना से, जहां बिना रजिस्ट्रेशन कागजों के वाहन विक्रय जोरों पर धोखाधड़ी कर बिना रजिस्ट्रेशन कागजों के विक्रय वाहन पर फरियादों की नहीं हो रही थाने में सुनवाई। एक बार फिर मधुसूदनगढ़ थाना सुर्खियों में है। इससे कुछ समय पूर्व ही जमीन के एक मामले में किसान के द्वारा थाने में सल्फास खाने का मामला सुर्खियों में आया था। अब एक बार फिर इसी थाने में बिना रजिस्ट्रेशन और कागजों के विक्रय हुई पचपन गाड़ियों का मामला जांच में लटक रहा है, लेकिन फरियादों की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। मधुसूदनगढ़ थाने में कई लोग ने थाने पहुंचकर लिखित में आवेदन देकर सगीर खान नामक युवक के द्वारा उनके साथ हुई धोखाधड़ी मामले में 420 का मुकदमा दर्ज कर एफआईआर की मांग की थी, जिस पर थाना प्रभारी द्वारा हेड कांस्टेबल राणा को मामले की जांच कर कार्रवाई करने के आदेश दिए थे। लेकिन इस मामले में भी पुलिस द्वारा फरियादियों की न सुनते सुनते हुए उल्टा आरोपी के पक्ष में बोल रही है और कार्रवाई के नाम पर सिर्फ मामले की जांच चल रही है। इस मामले में फरियादों की सुनवाई कम और आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों का साथ ज्यादा दिया जाता है। यही वजह है कि मामला न्याय की उम्मीद लिए सीएम हेल्पलाइन तक पहुंच जाता है और इस मामले में भी यही हुआ। हमारे गुना जिले के पुलिस अधीक्षक राजीव कुमार मिश्रा के द्वारा अपराधों को रोकने के लिए हर तरह से प्रयास किया जा रहा है, तो वहीं मधुसूदनगढ़ थाने में मामला कोई भी जाए जांच में ही लटका रहता है। इस संबंध में जब थाना प्रभारी से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मामले की जांच की जा रही है। अब ये सवाल है कि आखिर फरियादी द्वारा लिखित में आवेदन देने के बाद भी जांच महीनों तक चलती रहती है या फिर ये कहें कि पैसा बोलता है।
सकीर ने मोटरसाइकिल दी थी साहब, पाँच साल हो गए अभी तक कागज दे या कुछ नहीं, तो हमने ले शिकायत कर दी साहब। अब कब तक चोरी रख गाड़ी रखे, कब दोबारा चोरी करी के कहाँ से लाए हो हमने दी, हमने रुपये दिया पूरे चौगन आया।